हेलो फ्रेंट्स, मैं आपकी दोस्त नायर आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हेल्थ इस वेल्थ पर प्रेगनेंसी के दौरान गर्भुवती महिला को कौन-कौन सी चीजे खानी चाहिए उन चीजों के अंदर अच्छा आहार, फ्रूट जूस, नारेल पानी, नट्स ये सारी चीजे आती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ ऐसे बीज यानी की सीज भी होते हैं जिनका सेवन करके भी गर्भ वक्ती महिला अपने आपको सुरक्षित कर सकती हैं आईए जानते हैं उन भीजों के बारे में जो प्रेग्रेंसी के दौरान आप खा सकती हैं टिप नमबर बन है चिया सीर्स चिया सीर्स के अंदर ओमेगा 3 फैटी असेट होता है जो गर्भ में बल रहे बेबी के ब्रें के विकास के लिए काफी अच्छा माना जाता है इसलिए आप गर्भ ववती हैं तो आपको चिया सीर्स का प्रियोग जरूर करना चाहिए टिप नमबर टू है तिल के बीच तिल के बीच का सेवन भी आप कर सकती है गर्भवस्ता के दोरान अपने आपको और अपने बच्चे को सुरक्षित रखने के लिए आप चाहें तो काले तिल और सफेड तिल दोनों को ही मिक्स करके खा सकती है लेकिन ध्यान रहें कि तिलव में बहुत ज्यादा गर्मी होती है इसलिए इनकी मातरा को संतूलित करना बहुत जरूरी है टिप नमबर थ्री है खरबूजे के बीच खरबूजे से बीच निकाल कर पहले अच्छे तरीके से धो लीजे और फिर धूप में सुका कर उन्हें छील कर रख लीजे प्रेगनेंसी के दौरान शरीर में उर्जा भी काफी कमी होती है उस उर्जा को बरकरार रखने के लिए ये बीच आखी काफी मदद करेंगे टिप नमबर फोर है कद्दू के बीच प्रेगनेंसी के दौरान बार बार उल्टी वाली फीलिंग आती है जिसकी वज़े से बार बार उल्टी आती है या फिर उपकाई आती है उन चीजों को दूर करने के लिए आप कद्दू के बीचों का भी प्रियोग कर सकते हैं टिप नमबर फाइब है खस-कस आप यदि प्रेगनेंट हैं और आपके शेरीर के अंदर उर्जा की कमी है तो आप खस-कस के बीचों का भी प्रियोग कर सकती है सो फ्रेंट्स ये है कुछ ऐसे बीच यानी की सीट्स जिनका प्रियोग आप प्रेगनेंसी के दौरान कर सकते हैं और अपने साथ-साथ अपने गर्द में पल रहे शिशों को भी सरक्षित कर सकते हैं इसलिए इन्हें ट्राइज जरूर करें और अपने व्यूस को हमाई साथ शेर करना बिल्कुल न भूले मेरी ब्यूटी और हैल्ट से रिलेटेड वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजिए तब तब मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजासत रेती हूँ